नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं आप सभी का ज्योतिषी सलाहकार स्वामी नित्यानंद आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ एक बहुत सुंदर सा विषय लेकर के। कई बार लोग कहते हैं कि गुरुजी मुझे डेट ऑफ बर्थ नहीं मालूम है, मुझे टाइम ऑफ बर्थ मालूम नहीं है, मुझे प्लेस ऑफ बर्थ मालूम नहीं है, मुझे गुरुजी मेरे पास कोई डिटेल नहीं है, तो कैसे मैं जानूं अपने बारे में। ये वीडियो है उन लोगों के लिए जिनका नाम ए से प्रारंभ होता है। जथा नामे तथा गुणे। ए से जिनका नाम प्रारंभ होता है, ए अक्षर वाले लोग कैसे होते हैं, इनका स्वभाव, इनका गुण अवगुण, इस वीडियो के माध्यम से इनके बारे में हम चर्चा करेंगे। ए अक्षर वाले लोग कैसे होते हैं? ए अक्षर वाले लोग द्वै स्वभाव होते हैं, मतलब ऐसे लोग जो अंदर से अगर दुखी हैं तो आपको पता नहीं चलने देंगे कि मैं दुखी हूं। एक अक्षर वाले लोग अगर अंदर से किसी झगड़े से, किसी परेशानी से परेशान हैं तो आपको पता नहीं चलने देंगे कि मैं पीड़ित हूं या परेशान हूं या दुखी हूं। ये अपना डबल रोल क्रिएट करने में बहुत माहिर होते हैं। ऐसे लोग डबल रोल अपना क्रिएट करने में बहुत माहिर होते हैं। ऐसे लोग सदैव अपनी परेशानियों को किसी से शेयर नहीं करना चाहते हैं। एक अक्षर के लोग ये अपनी प्रॉब्लम को खुद से खुद सॉल्व करना इनकी अधिकतर कोशिशें होती हैं और इनकी अधिकतर मान्यता होती है कि मैं अपनी प्रॉब्लम किसी को शेयर कर कर खुद को भी क्यों करूं। समाज में ये अपने आप को एक अच्छा बनाना और अच्छा परोसना, दूसरों तक अपने आप को एक अच्छा संदेश के द्वारा पहुंचाना इनकी एक खासियत होती है। मतलब ये समाज में अपने आप को अच्छा परोसते हैं। एक अक्षर के लोग सदा दूसरे के लिए हित सोचते हैं, लेकिन इनके लिए थोड़ा सा ये सोचते रहते हैं कि मैं दूसरे के साथ हित कर रहा हूँ, लोगों के साथ मैं परस्वार्थ कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मेरे साथ गलत क्यों हो रहा है। एक अक्षर के लोग ऐसे लोग होते हैं जिनके जीवन में प्रॉब्लम्स आती तो हैं, लेकिन ये चुटकियों में उसको ठीक करने की ताकत रखते हैं, लेकिन ये कई बार अपनी समस्या को ही समस्या समझ बैठते हैं। ये गलती आप बिल्कुल ना करें एक अक्षर वाले लोग। आप समस्या को समस्या ना समझें, समस्या को कहते हैं, एक बड़े प्रसिद्ध कवि ने कहा है कि समस्या को समस्या समझना ही उससे बड़ी समस्या है। प्रॉब्लम को अगर आपने प्रॉब्लम मान लिया तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। इसलिए एक अक्षर वाले लोगों से मैं निवेदन करना चाहूँगा कि अगर आपके जीवन में कोई परेशानी आती है तो उसको आप उससे लड़िए, क्योंकि आपके अंदर वो सामर्थ्य है, उसके अंदर आपके अंदर वो ताकत होती है, उसको आप सॉल्व कर सकते हैं, उसको आप ठीक कर सकते हैं। एक अक्षर के लोग सदैव समाज सेवा में, हेल्पफुल होते हैं। A अक्षर के लोग सदैव सुंदर खाना, सुंदर पहनना, सुंदर तरीके से रहना पसंद करते हैं, लेकिन इच्छाएं इनकी थोड़ी सी मैं कह सकता हूँ कि अधूरी रह जाती हैं। इच्छाएं इनकी सारी पूर्ण नहीं हो पाती हैं, जिससे ये थोड़ा सा दुखी भी रहते हैं अक्सर। A अक्षर के लोग जहाँ तक मैंने इनको देखा है वहाँ तक हठी होते हैं, अपने जिद के आगे किसी की सुनते नहीं हैं और अपनी बातों को लोगों से मनवाना ही इनकी प्रथम प्राथमिकता होती है। तो ऐसा बिल्कुल ना करें आप, लोगों की भी सुनें। A अक्षर लोगों की एक और खासियत होती है, माता पिता का बहुत सम्मान करते हैं ये। A अक्षर के लोग माता पिता का बहुत सम्मान करते हैं। माता पिता के बारे में सदैव ये सोचते हैं और उनके लिए बहुत कुछ करने की कोशिश करते हैं। माता पिता के लिए बहुत कुछ कर जाने की भी कोशिशें करते हैं। ये A अक्षर के लोग ऐसे लोग होते हैं ना कि ये सदैव माता पिता के लिए कुछ भी करने, मतलब कुछ भी करने, मतलब माँ बाप के लिए ये कमाना, खिलाना, पहनाना, मतलब हर एक माँ बाप की शौकों को पूरी करते हैं। माँ ने अगर कह दिया कि बेटा मुझे आज ये चीज़ चाहिए तो ये ला के देते हैं कहीं से भी। A अक्षर के लोग सदैव प्रेमी होते हैं, अपने तरफ लोगों को आकर्षण करने इनकी खासियत होती है। A अक्षर के लोग झगड़ों से बचते हैं, कोशिश करते हैं कि भाई दस रुपये तेरे हैं तू ले ले, लड़ाई मत कर। A अक्षर के लोग संतोषी होते हैं। विशेष अगर आप अपने बारे में जानकारी चाहते हैं तो अपने जन्मांक चक्र को जरूर दिखाएं। ये रही पूरी A अक्षर वालों की विशेषताएं और इनकी बातें। A अक्षर के लोग थोड़ा सा स्वास्थ्य से संबंधित समस्याओं से परेशान रहते हैं। इनको विशेष उपासना करनी चाहिए भगवान शिव की। शिव की उपासना करने के बाद इनको जरूर तरक्की मिलेगी। इस वीडियो में बस इतना ही। आगे फिर आपसे मिलेंगे किसी नए टॉपिक, किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। अपने जन्मांक चक्र को अगर आप दिखाना चाहते हैं तो आपके जो स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहे हैं, इन नंबरों पर कनेक्ट करके आप मुझसे जुड़कर अपने और अपनों के बारे में जान सकते हैं और अपने जन्मांक चक्र को ठीक करके अपने जीवन को एक सही दिशा, एक सही दिशा दे सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आगे फिर आपसे मिलेंगे किसी नए टॉपिक, किसी नए विषय के साथ। अब तक नमस्कार, जय सीताराम।